नमस्कार दोस्तों आज हम जिस टॉपिक पर वीडियो करने जा रहे हैं वह हर विद्ध्यार्थी के जीवन में आता है ऐसा कोई भी विद्ध्यार्थी असफल इंसान आज तक नहीं होगा जो कभी फैल ना हुआ हो तो आप अगर किसी परिच्छा में फैल हुए हैं या जीवन के किसी मोड पर तो यह 3-4 मिनट का वीडियो देखने के बाद उसको फिर सफल बढ़ने में जुट जाएंगे पहला फैल सब्द से डरे नहीं या अक्सर देखा गया है कि स्टूडेंट फैल सब्द से डरते हैं किसी परिच्छा में फैल होने पर वे इसलिए घपराते हैं कि लोग क्या कहेंगे दोस्त रिष्टेदार पडोसी सब पूछने के बाद डाटेंगे या मजाग उडाएंगे दोस्तों जो भी आपको समझते हैं डाटते भी हैं भले के लिए और उनका या अधिकार भी है क्योंकि वह आपको सफल होता देखना चाहते हैं तो आपको उनकी बातों को समझकर अगली बार और अच्छा करने का वादा करना चाहिए और जो लोग आपका मजाग उडाते हैं उन्हें नजर अंदाज कीजिए क्योंकि वह आपको सफल होता नहीं देखना चाहते अगर आप उनकी बातों में उदास होंगे तो आप आगे कुछ भी नहीं कर पाएंगे तो आप उनको चुनोती समझिए और आगे बढ़िए दूसरा सारे सफल लोग फेलियर सी थे जी हाँ सोची अगर बड़े और सफल लोग फेल सब्द से डरते तो आज हम अंधेरे में ही रहते जैसे थामस एडीशन जब बल्ब का विसकार कर रहे थे तो हजारों बार फेल हुए अगर एडीशन किसी के कहने या मजाक उड़ाने से बैठ जाते तो आज बल्ब की रोशनी में हम नहीं पढ़ पाते आप तो कुछी बारा सफल होगे ऐसे बहुत सारे विद्वान लोग जैसे आइस्टीन न्यूटन अगर फेल होने से दुखी होकर बैठ जाते तो आज हम विद्वान में बहुत पीछे होते तीसरा मत सोचे की पीछे होगे दोस्तों आप ये मत सोचे की आप फेल होकर सारे अपने साथ वालों से पीछे होगे सारे बिद्यार्थी जब स्कूल में होते हैं तो यहीं सोचते हुए डरते हैं कि अगर फैल होगे तो सबसे पिछड जाएंगे जबकि यह सब समय के उपर निर्भर करता है और जो भी होता है अच्छे के लिए होता है एक लोग की बात बताओं वो आज इंजीनियर हैं वो स्कूल में पढ़ाई में ठीक थे कुछ दोस्त हर साल फैल होकर बिछड जाते थे जिनमें कुछ दोस्त सालों बाद मिले हैं और वह उनसे ज्यादा सफल हैं कुछ दोस्तों ने ज्यादा पढ़ाई नहीं कि फिर भी उनसे ज्यादा सफल हैं कुछ फेल होने पर मेहनत से आगे बढ़े और वो उससे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं जिससे यहाँ पता चलता है कि यहाँ आपके उपर है कि आप कितनी और ज्यादा मेहनत करते हैं और सबसे आगे निकल पाते हैं चौथा है कल से नहीं आज से सुरू करें दोस्तों वीडियो देखने के बाद मन करेगा मैं कल से महनत करूँगा पर अगले दिन से ही आप वही गलतियां दोहराने लगते हैं इसलिए यह वीडियो देखने के बाद से ही आप महनत करें गलतियों की लिष्ट बना ले जैसे सोना जागना प्रेक्टिस करना और किसी सही बेक्ति से सला लें और दोस्तों यह वीडियो अपने परिवार वालों और दोस्तों को साथ सेर कीजिए ताकि कोई फेल हुआ हो और उदास बैठा हो तो उसको एक नई रह मिल सके धन्यवाद